करते हैं तन्मन से बंदन जन्गन्मन की अभिवाशा का, अनेंदर अपनी संस्कृति का, अभिनंदर अपनी वाशा का सूपरबाद मैं अनन्या नोविक अक्षा की शात्र आज आपके सामने हिंदी पक्षाड़े के उपलक्ष पर एक कविता प्रस्तुत कर रही हैं आशा करती हूँ कि आप ध्यान से सुनेंगे अंगरेजी में नंबर थोड़े कम आते हैं, अंगरेजी बोलने से भी गबराते हैं एक वक्षा जब हमारे देश में हिन्दी का बोलवाला था, मा की आवाज में भी सुभा का उजाला था उस मा को अब हम मौम बुलाते हैं क्योंकि हम हिंदी बोलने से शर्माते हैं देश आगे बढ़ गया पर हिंदी पीछे रह गई इस बाशा से अब हम नजर चुडाते हैं क्योंकि हम हिंदी बोलने से शर्माते हैं माना अंग्रेजी पूरी दुनिया को चलाती है पर हिंदी भी तो हमारा प्रीचे पूरी दुनिया में कराती है चलो आज कुछ लिख लेते हैं जो बारत की शान है बारतियों का स्वविमान है हिंदी, संस्कृत की संतान है हिंदी हम हिंदी है, हिंदी का हम सबको अविमान है सारी बाशय प्यारी है पर हिंदी हमारी जान है जन में हिंदी, मन में हिंदी, हिंदी है हर ग्राम में हिंदी का उप्योग करते हम अपने हर काम में एक सुर है, एक ताल है, एक हमारी तान है सारी बाशय प्यारी है पर हिंदी हमारी जान है राजबाशा है ये हमारी राष्टिता का पर थीक है हिंदी की निंदा करना क्या यह बाट थीक है हिंदी की जो निंदा करते वै अब तक नादान है सारी बाशे प्यारी है पर हिंदी हमारी जान है सारे विशब में फैले हिंदी ये हमारा अर्मान है सारी बाशे प्यारी है पर हिंदी हमारी जान है हिंदी मेरा इमान है, हिंदी मेरी पहचान है हिंदी हूं मैं और वतन भी मेरा प्यारा हिंदुस्तान है क्यों ना अपनी मातर बाशों को फिर से सराखों पर बिठाए आओ हम सब मिलके हिंदी दिवस बनाए आओ हम से मिलके हिंदी दिवस बिनाएं, दन्यावाद